बड़ा सौभाग्य है कि मैं आज आपके साथ भारत के संत शिरोमणि कबीर जी की जीवनी और उनके कार्यों की चर्चा आपके साथ इस वीडियो में करने जा रहा हूँ। तो संत कबीर के बारे में बात करना ही अपने आप में बड़े गौरव की बात है। कबीर जी जो हैं वो भारत में जो भक्ति काल था मध्य युग में, उसमें एक महान कवि हुए हैं। साथ ही साथ एक बहुत बड़े समाज सुधारक भी हैं। उन्होंने समाज में उस समय फैले हुए अंधविश्वासों को और कुरीतियों का भरपूर जो है विरोध किया। बिना किसी डर के, लाग लपेट के हिंदू और मुस्लिम धर्म में जो भी कुरीतियाँ थी उन सब का विरोध किया। तो कबीर जो है ये भक्ति काल में निर्गुण भक्ति धारा जो थी उससे प्रभावित थे। और भक्ति जो है वो दो प्रकार की होती है, एक सगुण भक्ति और एक निर्गुण भक्ति। सगुण भक्ति में जो है ईश्वर के किसी रूप की जो है आराधना की जाती है, मूर्ति बनाकर साक्षात रूप में, जैसे राम कृष्ण आदि के रूप में उनकी पूजा की जाए मूर्ति बनाकर, तो वो सगुण भक्ति कहलाती है। इसके अलावा अगर निराकार ईश्वर की कल्पना करके बिना साकार रूप के अगर भक्ति की जाए तो वो निर्गुण भक्ति कहलाती है। कबीर इसी भक्ति के मानने वाले थे। तो उन्होंने समाज में फैली हुई जो भी कुरीतियाँ थी, कर्मकांड, अंधविश्वास, उनकी निंदा की और सामाजिक बुराइयाँ जो भी थी उनकी कड़ी आलोचना की और उनके अपने दोहों में जो है इनके ऊपर जो है काफ़ी कटाक्ष भी। कबीर की जो भाषा थी जिसमें वो अपने प्रवचन करते थे वो सधुक्कड़ी भाषा थी और पंचमेल खिचड़ी के समान थी। और उनके जो दोहे और पद थे वो हिंदी भाषा में उस समय जो मुख्य बोलियाँ बोली जाती थी उनकी सबकी इसमें झलक दिखाई देती है। तो उस समय जो वहाँ पे प्रचलित जो बोलियाँ थी उनमें ब्रज ब्रज बोली जो है वो ब्रज के क्षेत्र में यानी कि मथुरा के आसपास जो बोली जाती है। इसी तरह राजस्थानी, पंजाबी, अवधी, हरियाणवी और हिंदी की खड़ी बोली, ये सब में उनकी रचनाएँ मिलती हैं। तो कबीर का प्रभाव जो है हिंदू, मुस्लिम और सिख तीनों धर्मों में मिलता है। तो कबीर को जो है सभी मानते हैं और कबीर शुरू से धर्मनिरपेक्ष रहे हैं। कबीर का जन्म कब और कहाँ हुआ इसके बारे में भी इतिहासकारों में विवाद है। यहाँ चित्र में जैसा दिखाया गया है कि जब कबीर साहब का नाम रखने के लिए कुरान शरीफ पुस्तक को काजी ने खोला तो प्रथम नाम जो है कबीरन लिखा था। तो कबीरन का मतलब होता है अल्लाह, लेकिन काजी लोग नहीं चाहते थे कि छोटी जाति जुलाहा में पैदा हुए किसी व्यक्ति का नाम कबीर रखा जाए, तो उन्होंने जो है इस पर मना किया। लेकिन बार बार कुरान का जब भी वो पन्ना खोलते थे तो हमेशा कबीर ही आता था, इसीलिए उनको जो है आखिर में कबीर नाम ही रख दिया गया। तो कबीर का जो जन्म स्थान है उसके बारे में भी इतिहासकारों में बड़ा मतभेद है। कुछ लोग कहते हैं कि वो मगहर में पैदा हुए थे, कुछ लोग काशी बताते हैं और कुछ लोग जो है उनका जन्म आजमगढ़ का बेलहरा गांव में बताते हैं। तो अधिकतर इतिहासकार जो हैं वो इस बात पर यकीन रखते हैं कि कबीर का जन्म जो है काशी में, जिसे बनारस या वाराणसी भी कहा जाता है, वहाँ पर हुआ था और इसके बारे में अधिकतर इतिहासकार जो हैं वो एकमत हैं। यह बात कबीर के दोहों की एक पंक्ति से भी जानने को मिलती है कि वो काशी में पैदा हुए थे। इससे इस दोहे से पता लगता है कि काशी में प्रगट भये रामानंद चेतायो, यानी कि वो उनका जन्म काशी में हुआ और रामानंद जो उनके गुरु थे उन्होंने उन्हें चेतना दी, यानी कि शिक्षा दी। तो एक कथा ये भी है जिसमें पता लगता है कि कबीर का जन्म जो है 1440 ईस्वी में वो एक गरीब विधवा ब्राह्मणी के यहाँ पर हुआ, ऐसा जो है कथा में बताते हैं। लेकिन और उन्हें जो है राम उस गरीब विधवा को रामानंद जी ने भूलवश पुत्रवती होने का आशीर्वाद दे दिया था, जिसके उनके आशीर्वाद के फलस्वरूप उन्हें कबीर को जन्म दिया, लेकिन विधवा ब्राह्मणी ने संसार में लोक लाज के कारण जो है छोड़ दिया था। तो कबीर के माता पिता कौन है इस बारे में ये निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता कि वो हिंदू थे या मुस्लिम थे, उनके बारे में कोई निश्चित जो है जानकारी नहीं मिलती है। तो एक कथा के अनुसार कबीर का जो पालन पोषण है वो नीरू और नीमा नाम के मुस्लिम परिवार में हुआ था, जो कि जुलाहे का काम करते थे, यानी कि कपड़ा बुनने का कार्य करते थे। तो ये जो है संतानहीन थे। संतानहीन नीरू को यह बच्चा जो है लहरताला ताल के पास मिला था। तो उन्होंने जो है इस बच्चे को बड़े स्नेह से उठा के लाए और इसका जो है लालन पालन अपने पुत्र से भी बढ़कर करने लगे। तो इस प्रकार से जो है जन्म उनका हिंदू परिवार में हुआ, लेकिन उनका लालन पालन जो है एक मुस्लिम माता पिता ने किया। तो शुरू से ही वो धर्मनिरपेक्ष रहे। यहाँ ये लहरताला ताल है उस जिसका अब जीर्णोद्धार कर दिया गया है और यहाँ पर ये भव्य रूप दे दिया गया है और ये कबीर संग्रहालय है जहाँ पर कबीर से जुड़ी हुई यादगार चीज़ों को रखा गया है और उनका वहाँ पे म्यूज़ियम बना हुआ है। तो ये जो है दिखा रहा है उसी भव्य संग्रहालय का आपको रूप जो है देखने को मिल सकता है। तो यहाँ देखिए ये मूर्तियाँ दिखा रही हैं कि कबीर किस प्रकार रास्ते में अपने शिष्यों के साथ चलते हुए जन जागरण किया करते थे और भक्ति गान जो है वो करते थे। कबीर और नीरू जो का जो नीमा की वास्तविक संतान थे या नहीं, इसका या सिर्फ उन्होंने उनका लालन पालन नहीं किया, इसके बारे में भी इतिहासकारों में मतभेद है। लेकिन यहाँ पर ये चित्र में कबीर का घर है जिसे नीरू टीला कहते हैं, वो दिखाया गया है और उनके माता पिता का स्थान समाधि स्थल जो है वो नीचे वाले चित्र में दिखाया गया है। कबीर के गुरु के संबंध में प्रचलित कथन है कि कबीर को जब उपयुक्त गुरु की तलाश थी और गुरु की तलाश में वो थे कि उन्हें शिक्षा क्योंकि उनकी विधिवत नहीं हो पाई थी, तो अध्यात्म में जब उनका रुचि पैदा हुई तो एक को पता लगा कि रामानंद जी उस समय काशी के प्रसिद्ध विद्वान और पंडित थे और उनसे उन्होंने प्रसिद्धि की, उनके ज्ञान की चर्चा सुनकर उन्होंने सोचा कि इन्हीं का को अपना गुरु बनाना चाहिए। तो कबीर जो है उन्होंने मन ही मन उनको अपना गुरु धारण कर लिया और उनसे जो है शिष्य बनने के लिए उनके पास पहुँचे। लेकिन ये संत रामानंद आचार्य जो थे ये वैष्णव संत थे। वैष्णव का मतलब विष्णु या उसके अवतारों को जो है की पूजा करने वाले, उनको आराध्य मानने वाले। तो ये विष्णु के अवतार राम के उपासक थे, तो इनको जो है वो अपना गुरु बनाना चाहते थे। तो लेकिन कबीर को जो है उन्होंने अपना शिष्य बनाने से मना कर दिया। उस तो कबीर ने कई बार उनके आश्रम में जाने और उनसे मिलने के लिए विनती की, उन्होंने अपनी हार नहीं मानी, लेकिन उनके शिष्य जो है रामानंद जी के हमेशा उनको भगवान से भगा दिया करते थे कि मुस्लिम जो है वो एक हिंदू गुरु का शिष्य कैसे हो सकता है। कबीर ने अपने मन में ये ठान लिया था कि स्वामी रामानंद जी को ही हर कीमत पर अपना गुरु बनाऊंगा। तो इसके जब उनके मन में ये विचार आ गया कि स्वामी रामानंद जी रोज़ सुबह जो है गंगा स्नान के लिए चार बजे जाते हैं, तो और जिस बनारस के जिस घाट पे, काशी के में गंगा के जिस घाट पर वो जाते थे, तो उन्होंने सोचा कि मैं उन्हीं सीढ़ियों पर लेट जाऊंगा और गुरु का स्पर्श जो है और आशीर्वाद पालूंगा, ऐसा उन्होंने विचार किया। और ऐसा विचार करने के बाद जो है उन्होंने इसके लिए एक प्लानिंग की कि घाट आप देख रहे हैं चित्र में काफ़ी बड़े हैं और सीढ़ियाँ भी काफ़ी विशाल हैं। तो उन्होंने सोचा कि जहाँ मैं लेटूं मेरे गुरु रामानंद जी उधर से ही गुजरें, इसके लिए उन्होंने पूरे घाट पर जो है बाड़ लगा दी और केवल एक हिस्सा ही खुला छोड़ा था और उसी हिस्से पे जा के पास जाके वो लेट गए ताकि रामानंद जी जो हैं उनको स्पर्श कर सके। तो एक दिन जो है एक पैर रात रहते ही कबीर जो है वहाँ जाकर लेट गए। तो गुरु रामानंद जी गंगा स्नान के लिए जब सीढ़ियाँ उतर रहे थे तो क्योंकि उस समय अंधेरा था, उन्हें कबीर दिखाई नहीं दिए सुबह चार बजे, तो उनके शरीर पर पड़ गया और ये उनके शरीर को छूते ही उन्होंने सोचा कि किसी व्यक्ति के ऊपर वो उन्होंने पैर रख दिया, तो उनके मुंह से रामानंद जी के राम राम निकल पड़ा। उसी राम को कबीर ने दीक्षा मंत्र मान लिया और रामानंद जी को अपना गुरु स्वीकार कर लिया। तो कबीर ने जो है गुरु का काफ़ी बखान किया है, गुरु को काफ़ी महत्व देते हैं। उन्होंने कहा भी है, गुरु गोविंद दाऊ खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो मिलाए। तो गोविंद को जो है उससे भी बड़ा उन्होंने गुरु को माना। गोविंद का मतलब ईश्वर, तो ईश्वर से भी बढ़कर वो गुरु को मानते हैं, क्योंकि गुरु ही है जो ईश्वर से मिलाने की राह दिखाता है। तो जीविका उपार्जन के लिए कबीर जो है अपने पालक पिता के व्यवसाय जुलाहे का जो वो काम करते थे, तो वही काम जो है उन्होंने किया अपने परिवार के पोषण के लिए, कि उनके घर जो है साधु संतों का जमावड़ा लगा रहता था घर में। तो उनके पत्नी जो थी उसका नाम ऐसा आता है कि लोई है, और उनके पुत्र का नाम कमाल और पुत्री का नाम कमाली था। लेकिन कुछ जो इतिहासकार उन्हें जो है ब्रह्मचारी मानते हैं और वो कहते हैं कि लोई और कमाल और कमाली जो हैं इनके शिष्याएँ थी और कबीर ने कभी भी विवाह नहीं किया था। इस बारे में भी उन इतिहासकारों में मतभेद हैं। तो कबीर के जो है लोकप्रियता शीघ्र ही चारों तरफ फैल गई। कबीर के विचार और भाषा इतनी सरल थी कि वो जो है आसानी से लोगों के समझ में आ जाती थी। और वो उस समय जो जनता थी जो धार्मिक कट्टरता से पीड़ित थे, तो वो उस कट्टरता के वजह से जो है जनता को उनके विचार अच्छे लगे और वो शीघ्र ही उनके अनुयायी बन गए। तो यहाँ पर ये कबीर के द्वारा चलाए जाने वाले चरखे का चित्र दिया गया है जिसे वो चलाते थे। तो ये चरखा है, ये उनके द्वारा इस्तेमाल किए गए बर्तनों में से एक बर्तन को यहाँ पर चित्र में दिखाया गया है। और ये कबीर साहब के खड़ा हुए हैं जो वो पैरों में पहना करते थे। तो कबीर ने जो है हमेशा अंधविश्वासों का, बुराइयों का विरोध किया और अपने अंदर की कमियों को दूर करने की बात कही। तो उन्होंने कहा है कि बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिलिया कोई, जो दिल खोजा अपना मुझसे बुरा ना कोई। यानी कि उनका कहने का मतलब था कि हमारे खुद के अंदर इतनी बुराइयां हैं, उसी को दूर करना चाहिए। साथ ही वो कहते हैं मलमल धोए शरीर को, धोए न मन का मैल, नहाए गंगा गोमती रहे बैल के बैल। मतलब गंगा और गोमती जैसे पवित्र नदियों के में नहा कर भी बैल के बैल ही रहे, यानी कि अकल नहीं आई। तो अपने मन का जो है मैल है उसको धो, मन की बुराइयों को दूर करो, शरीर की मैल धोने से कोई लाभ नहीं होता। और इसके साथ ही उन्होंने मानव के अंदर कुछ गुणों को बढ़ाने की भी बात करी। तो जैसे वो कहते हैं कि जहाँ दया तहाँ धर्म है, जहाँ लोभ तहाँ वहाँ पाप, जहाँ क्रोध तहाँ नाश है, जहाँ क्षमा वहाँ आप। यानी कि वो कहते हैं कि दया ही धर्म है, यानी कि धर्म के मामले में दया को उन्होंने कहा कि धर्म दया का ही दूसरा रूप है, जीव मात्र पर दया करनी चाहिए। और लोभ से ही पाप शुरू होता है, मतलब लोभ की वजह से ही पाप होता है और क्रोध से नाश होता है। तो उन्होंने कहा कि क्षमा जहाँ होती है वहाँ आप हैं। आपका मतलब उनका ईश्वर से है कि हमारे अंदर क्षमाशीलता होनी चाहिए, तभी हम ईश्वर की प्राप्ति कर सकते हैं। तो इसके साथ ही उन्होंने पाखंडों का भी विरोध किया। वो कहते थे माला फेरत जुग भया, फिरा न मन का फेर, कर का मन का डार दे, मन का मन का फेर।
यहाँ पर वो कहते हैं कि माला को फेरने से तो जो है ईश्वर के प्राप्त नहीं किया जा सकता, अपने मन को जो है शुद्ध करना चाहिए। हाथ में जो पकड़ी हुई माला है उसको छोड़ के मन के मन का जो है, मन के जो माला है उसका मन का फेरना चाहिए, उसको दूर करना चाहिए अपने अंदर की बुराइयों को। तो ये जो है उनकी फ़िलॉसफी थी जो उन्होंने उसको आ, मानने के लिए कहा कि मन के अंदर की बुराइयों को दूर करना चाहिए। तो वे जो है एक ईश्वर को मानते थे, कर्मकांड के घोर विरोधी थे और वो कहते थे कि ईश्वर एक ही है, अल्लाह और ईश्वर एक ही है और वो कोई अलग नहीं है और सभी उसकी संतान है, उन्हीं को जो है मानना चाहिए। और कर्मकांड और पाखंड जो थे, अंधविश्वास थे, उनके वो उन्होंने हर जगह उनका विरोध किया, चाहे वो किसी भी धर्म में, हिंदू में हो या मुस्लिम धर्म में हो, हर धर्म में उन्होंने बुराइयों का विरोध किया। इसके साथ ही वो हिंदुओं में जो अवतार और मूर्ति पूजा थी उसका भी वो निंदा करते थे और उसको भी वो नहीं मानते थे। और इसके साथ ही वो आ, उनका जैसे कहा जाता है कि उनका वो राम के उपासक तो थे, लेकिन उनके जो आराध्य थे वो विष्णु के अवतार दशरथ के पुत्र राम नहीं, बल्कि एक निराकार ईश्वर को वो राम कहते हैं। तो राम उनके लिए निराकार ईश्वर हैं, ना कि दशरथ पुत्र राम है। और मूर्ति पूजा का विरोध करते थे क्योंकि वो निर्गुण उपासक थे। और साथ ही मुस्लिम धर्म के रोज़ा, ईद आदि का भी वो नहीं करते, मंदिर मस्जिद वो नहीं मानते थे। उन्होंने कहा था कि कांकर पाथर जोड़ के मस्जिद लई चुनाए, ताचड़ मुल्ला बांग दे क्या बहरा हुआ खुदाए। इसी तरह से वो कहते थे कि गंगा में स्नान करने से अगर स्वर्ग मिलता हो या पाप धुलते हो तो मछली तो कब की स्वर्ग चली जाए। तो इस तरह की वो बातें किया करते थे। हालांकि उनकी बातें जो हैं वो धर्म के विरुद्ध होती थी, लेकिन वो धर्म की कुरीतियों के विरुद्ध थी, ना कि धर्म धार्मिक बातों के विरुद्ध। इसलिए जनता को वो सहज ही पसंद आते थे। तो उन्होंने अपने कभी भी अपने वाणियों को लिखित रूप में नहीं लिखा, क्योंकि वो उन्होंने कोई विधिवत शिक्षा प्राप्त नहीं की। तो धर्मदास ने उनकी वाणियों का संग्रह बीजक नाम के ग्रंथ में किया और उसके तीन भाग हैं, एक साखी, शब्द और जिसे पद भी कहते हैं, और तीसरा है रमैया। तो ये तीन भागों में इसको बीजक को बांटा गया है कबीर साहब की वाणियों को इसमें संग्रहित करके। तो पहला जो भाग है साखी जिसे कहते हैं, तो संस्कृत के शब्द साक्षी के का विकृत रूप है, यानी कि उसका बिगड़ा हुआ रूप है साखी। और तो लोकल भाषा में साखी बोलते हैं साक्षी को। तो उसके धर्मोपदेश के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है, यानी कि अधिकांश साखियों में दोहों में लिखी गई हैं और वहाँ सोरठों का भी प्रयोग मिलता है। तो कबीर की शिक्षाओं और सिद्धांतों का निरूपण जो है अधिकतर साखियों में ही हुआ है। तो साख उन्होंने अपनी शिक्षाएं वगैरह जो दी हैं वो ज़्यादातर साखियों के माध्यम से ही दी हैं।
तो जो दूसरा इनका भाग है वो है शब्द। शब्द जो है वो गाया जाने वाले पद हैं, गए पद हैं और इनके पूरी तरह जो है संगीतात्मकता विद्यमान है, यानी कि उन्हें गीत भजन के रूप में गाया जा सकता है। इसमें जो है उपदेशात्मकता के स्थान पर भावावेश की प्रधानता है, यानी कि भाव विभोर होकर कबीर ने जो शब्दों की रचना की उनके में जो है कबीर के प्रेम और अंतरंग साधना की अभिव्यक्ति हुई है। तो इसके बाद जो है तीसरा भाग जो है वो है रामायणी के रूप में। तो रामायणी जो है ये चौपाई छंद में लिखी गई है, जिसमें कबीर के रहस्यवादी और दार्शनिक विचारों को प्रकट किया गया है। तो ये तीसरा भाग जो है रामायणी कहलाता है। इसमें चौपाई छंद के रूप में जैसा हमने बताया लिखा है और रहस्यवादी दार्शनिक विचारों को इसमें प्रकट किया गया। तो कबीर की दृढ़ मान्यता थी कि कर्मों के अनुसार ही गति मिलती है, स्थान विशेष के कारण नहीं, क्योंकि उस समय ये प्रचलित था कि काशी में जो मरता है वो स्वर्ग को जाता है, लेकिन उन्होंने इस धारणा को तोड़ने के लिए जो है वहाँ से मगहर नामक जगह पे जाने का निर्णय किया वृद्धावस्था में, जहाँ के बारे में प्रचलित था कि मगहर में जो जाके मरता है वो नरक में जाता है। लेकिन कबीर ने इस धारणा को तोड़ने के लिए वहाँ चले गए और मगहर में ही उन्होंने अंतिम सांस ली। वो हिंदू और मुस्लिम दोनों धर्मों के लोगों के बहुत ही प्रिय थे और सभी उनको अपना जो है संत मानते थे और पीर मानते थे मुस्लिम लोग। तो जब उनकी मृत्यु के बाद जो है ये झगड़ा शुरू हो गया कि कबीर का संस, अंतिम संस्कार किस प्रकार करना है, तो वहाँ देखा गया कि उनके शरीर की जगह जो है वहाँ फूल पुष्प पड़े हैं और एक चादर पड़ी है, तो उनका बंटवारा जो है कर लिया गया और वीरदेव सिंह बघेला के द्वारा जो है उनके पुष्पों को उसके समाधि में बदल दिया गया, वहाँ कर दिया गया अंतिम संस्कार। और नवाब बिजली खान पठान जो है जो उन्हें मगहर लेकर आए थे, उन्होंने उनकी मज़ार बना दी। तो इस तरह से जो है एक विश्व में इकलौता स्थान है जहाँ पर जो है एक साथ एक ही व्यक्ति जो है दो धर्म के लोगों द्वारा एक ही स्थान पर पूजा जाता है और उसको समान रूप से आदर पाता है। ऐसा उदाहरण विश्व में और कहीं भी देखने को नहीं मिलता है। कबीर ने स्वयं तो कोई पुस्तक नहीं लिखी थी जैसा हम पहले कह रहे हैं, लेकिन उनकी वाणी को बाद में लिपिबद्ध किया गया था, तो उनके जो रचनाएँ हैं उनको बीजक के रूप में संग्रहित किया गया। लेकिन कबीर की वाणी जो है सिखों के पवित्र ग्रंथ श्री गुरु ग्रंथ साहिब, जिसे आदि ग्रंथ भी कहते हैं, उसमें भी संकलित की गई। तो ये जो है आदि ग्रंथ में कबीर की वाणी दिखाई गई है। तो कबीर जब गुरु अर्जुन देव पांचवें गुरु जब अन्य गुरुओं की वाणी का संकलन कर रहे थे, तो उन्होंने कबीर जी के वाणी को अन्य संतों के साथ और गुरुओं की वाणी के साथ स्थान दिया, प्रमुखता के साथ कबीर को स्थान मिला। इस तरह से हम देखते हैं कि हिंदू और मुस्लिमों के अलावा सिख लोग भी इनका बहुत आदर करते हैं और अपने गुरुओं के बराबर उनको स्थान प्रदान करते हैं। तो कबीर तीनों धर्मों के पूजनीय व्यक्ति हैं। तो राजस्थान के दादूपंथी लोग हैं, संत दादू के जो पंथ पर चलने वाले, उनकी पुस्तक ग्रंथावली में भी इनकी वाणी को स्थान दिया गया है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि कबीर जो है वो सर्वमान्य संत थे और हर जगह जो है उनको इज्जत और सम्मान मिला है। ये कबीर की महानता को बताने के लिए काफ़ी है। आपने अपना बहुमूल्य समय दिया, इसके लिए आपका धन्यवाद। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी प्रकार के और बहुत से अच्छे अच्छे वीडियो आपको देखने को मिल सकें। धन्यवाद।